अगर मैं बरतमान चुनाव नतीजों के आधार पर कहूं तो जो विपक्ष में बैटे हुए साथी है ये उनके लिए गोल्डन ऑपरजुनिटी है इस सत्र में पराजय का गुसा निकालने की उजना बनाने के बजाएं इस पराजय में से सीख करके पिछले नौ साल से चलाई गई नकारतमक्ता की प्रवुत्ती को छोड़ करके इस सत्र में अगर सकारतमक्ता के साथ आगे बढ़ेंगे तो देश उनके तरफ देखने का दृष्ट कोण बदलेगा उनके लिए नया द्वार खुल सकता है और वो विपर्श में हैं तो भी उनको एक अच्छे डवाई दे रहा हूँ कि आईए सकारत पो विशार ले करके आईए अगर हम दस कदम चलते तो आप बारा कदम करका फैसला ले करके आईए हर किसे का भवी सुझवन है निरास होने की जरूत नहीं है लेकिन किपा करके बहार के पराइजे का गुसा सदन में मत उतारना हताशा निरास होगी आपके साथियों को आपका दम दिखाने के लिए कुर्ण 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 करना भी पड़ेगा लेकिन कम से कम लोकतंत्र के इस मंदिर को वो मंच मत बनाईए और अभी में मैं कहता हूँ मैं मेरे लंबे अनुभों के आधार पर कहता हूँ कि थोड़ा सा अपना रुख बदलिए विरोध के विरोध का तरीका छोड़िए देशित में सकारात्मक चीजों का साथ दिए अच्छी उसमें जो कम्या हो उसकी डिबेट कीजिए आप देखिए देश के मन में आज जो ऐसी कुछ बातों पर नफ़त पैदा हो रही है हो सकता है वो मुहमत बदल जाए तो मोका है यह मोका जाने मत दीजिए और इसलिए हर बार मैं करबद्ध प्रार्षना करता रहा हूँ कि सदन मैं सहयोग दीजिए आज मैं राजनितिक जश्रिकोर्ण से भी कहना चाहता हूँ कि आपका भी भला इसमें है कि आप देश को सकारत्वक्ता का संदेश के आपकी छभी नफरत की और नकारत्वक्ता की बने वो लोकतंत्र के लिए अच्छा नहीं है लोकतंत्र में विपक्ष भी इतना ही महत्वकुन है उतना ही मुल्यवान है और उतना ही सामर्थवान भी होना चाहिए और लोकतंत्र की भलाई के लिए मैं फिर से एक बार अपनी ये भावना को प्रगट करता हूँ पेंटी फोटी सेवन अब देश विश्चित होने के लक्ष में लंबा इंतजार करना नहीं चाहता समाज के हर वर्ग में ये भाव पादा हुआ है कि बस आगे वढ़ना है इस भावना को हमारे सभी मान्य सांसत समद्र आदर करते हुए सदन को उस मजबूती से आगे बढ़ाएं यही मेरी उनसे प्राइब